बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। The chef में फ़ाइज़ा मलिक आपको welcome कहती है। आपने बहुत से हमारे व्लॉग दुबई में देखे होंगे, हमने बहुत सी अच्छी अच्छी एक्टिविटी आपके साथ शेयर की है। तो मैं रिसेंटली अभी पाकिस्तान आई थी, तो यहाँ का जो वेदर है वो बहुत ही अच्छा वेदर है। तो मैंने सोचा क्यों ना वेदर के हिसाब से आपके साथ एक रेसिपी शेयर की जाए जो कि लोग बहुत ही ज़्यादा सर्दियों में उसको पसंद करते हैं। घरों में बहुत से लोग लोगों की वो फेवरेट है। तो आज हम आपके साथ शेयर करेंगे Kashmiri Tea. जी Kashmiri Tea हम स्टार्ट करते हैं। पैन में हमने तीन कप पानी डाल लिया है। जैसे ही ये उबाइल होता है हम इसमें जो जो चीज़ें ऐड करनी है हम आपके साथ शेयर करते हैं। चलें, पानी हमारा उबाइल हो चुका है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे एक अदद बादियान का फूल और इसमें जो दालचीनी है वो इसमें ऐड करेंगे। और उसके साथ ही हम इसमें हमने एक ये एक टेबल स्पून Saunf लिया है वो ऐड करेंगे। और फोर से फाइव अदद हमने इसमें जो इलायची है वो हम ऐड करेंगे। तीन टेबल स्पून हमने Kashmiri Tea ली है। अगर हमें कम लगे तो हम इसमें और ऐड कर सकते हैं। तो अभी हम इसको थोड़ा सा बॉईल होने देंगे। हमने तीन कप इसमें पानी ऐड किया था। जैसे ही हमारा डेढ़ कप रह जाएगा तो उसके बाद फिर हम आगे स्टार्ट करेंगे। तो जी गाइज़, ये इसको पकते पंद्रह से बीस मिनट हो गए हैं। तो आपने ये मेक श्योर करना है कि आपने जब भी ग्रीन टी लेनी है आप कोशिश करें कि अच्छी क्वालिटी की हो और खुली पत्ती यूज़ करें। मैं खुली पत्ती यूज़ कर रही हूँ और ये देखें इसका बहुत अच्छा कलर आ रहा है। ये देखें, जैसे ही ये अच्छे से पक जाएगी और इसका जो कलर है वो पिंकिश से आ जाएगा तो हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। जी गाइस, इस मोमेंट पे आके जो फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे और जो हमारा कावा है वो रेडी हो चुका है। अभी हम इसको स्ट्रेन करेंगे और इसका जो कलर है बहुत ही अच्छा माशाल्लाह आया है। और उसके बाद हम जो दूध है वो हमने हाफ लीटर लिया है, उसको हम उबाइल करने के लिए ऊपर रख देंगे। जी अभी हम दूध को जो है हाई फ्लेम पे उसको उबाइल कर लेंगे। ये जो हमने दूध हाफ लीटर लिया है जी, दूध हमारा बॉईल हो चुका है। हमने इसको इतना बॉईल करना कि ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए। जैसे ही इसमें थोड़ा सा गाढ़ापन आएगा तो हम इस पर शुगर ऐड करेंगे। तो जी दूध हमारा बहुत अच्छे से अभी बॉईल हो चुका है। तो अभी हम इसमें जो पिंक सॉल्ट है वो थोड़ा सा ऐड करेंगे। जो Kashmiri Tea है वो पिंक सॉल्ट के बगैर तो पॉसिबल ही नहीं है। और कुछ लोग इसको पसंद करते हैं सॉल्ट को अंदर और कुछ लोग नहीं करते। तो मोस्टली मेरा तो ख्याल है कि जो सॉल्ट होता है वो लाजमी डालना चाहिए। और उसके बाद हम इसमें जो तीन टेबल स्पून है वो शुगर है, वो आप अपनी मर्ज़ी से ऐड कर सकते हैं। मैं तो कम ही यूज़ करती हूँ, तो आप अपने हिसाब से इसमें यूज़ कर सकते हैं।
तो जी दूध हमारा बहुत अच्छे से उबाइल हो गया है और अभी हम इसमें जो हमने जो कहवा बनाया था वो हम इसमें ऐड करेंगे। ये हम आ, अपनी वो क्वांटिटी के हिसाब से ऐड करेंगे जितना हमें कलर चाहिए। जी देखिए अभी हमारा बहुत ही अच्छा जो पिंक कलर है वो इसमें आ चुका है। अभी हम थोड़ा सा इसको मज़ीद और पकाएंगे ताकि जो और अच्छा कलर है वो आ जाए। इस मोमेंट पे आके अभी हम इसमें थोड़ा सा जो ड्राई फ्रूट है वो ऐड करेंगे। पिस्ताशियो है थोड़ा सा इसमें ऐड करेंगे ताकि जो इसका जो फ्लेवर है वो थोड़ा सा अच्छा आ जाए और बाकी जो है हम वो गार्निश के लिए रख देंगे। जी गाइस, हमारी जो kashmiri chai है वो रेडी हो चुकी है। तो अभी हम इसको कप्स में निकाल लेंगे। जो हमारी kashmiri tea है वो बन चुकी है। अभी हम इसको निकाल रहे हैं। माशाल्लाह कलर भी बहुत अच्छा आया है। और मैं आपको ये एक चीज़ बता दूं, मोस्टली जो हम बाहर से kashmiri tea पीते हैं, जो अक्सर लोग घरों में बनाते हैं, तो वो उसमें फूड कलर ऐड करते हैं, लेकिन हमने इस इसमें बिल्कुल भी फूड कलर ऐड नहीं किया। ये इसका ओरिजिनल कलर है और लाइट सा कलर है। और जैसे ही हम इसमें ये डिश आउट करते हैं तो हम इसमें गार्निश करेंगे और आप इसको ड्राई फ्रूट के साथ सर्व कर सकते हैं।